नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम सरकार। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि बैसाख का मास चल रहा है और दोस्तों बैसाख के मास को माधव मास के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों, जिन लोगों को इस महीने का पूर्ण लाभ उठाना है और अपने जीवन को सार्थक बनाना है और साथ ही साथ अपने जीवन को संपन्न बनाना है, पैसों से संपन्न बनाना है, धन धान्य से संपन्न बनाना है, जीवन में शांति चाहिए, खुशहाली चाहिए, तो इस महीने का आप जरूर से लाभ उठाएं। और साथ ही साथ आज इस वीडियो में हम आपको तुलसी के 108 पत्र के ऐसे उपाय बताएंगे, यानी कि आपको तुलसी के 108 पत्ते लेना है और उन पत्ती को ले जाकर पीपल के पास आपको एक अचूक उपाय करना है। दोस्तों, इस उपाय को जो भी व्यक्ति कर लेता है तो स्कंद पुराण में स्पष्ट लिखा है कि उस व्यक्ति को नर्क नहीं जाना पड़ता है। तो दोस्तों, आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, उपाय करने से पहले आप पीपल का महत्व जान लीजिए। दोस्तों, स्कंद पुराण के अनुसार पीपल के पीपल की जड़ों में विष्णु जी का, कृष्ण जी का और पत्तों और फलों में सभी देवी देवताओं का निवास स्थान है और पीपल भगवान विष्णु का जीवंत स्वरूप माना गया है। वहीं पर श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि समस्त वृक्षों में पीपल के वृक्ष को सबसे श्रेष्ठ मानता हूँ, क्योंकि यह साक्षात मेरा ही स्वरूप है। इसलिए दोस्तों, पीपल की पूजा करने से कई तरह के दोष दूर हो जाते हैं, इससे परेशानियां भी खत्म होती हैं, इससे महिलाओं का सौभाग्य भी बढ़ता है, धन के लाभ के योग बनते हैं। इसलिए दोस्तों, आज हम आपको पीपल के एक अचूक उपाय बताएंगे जिससे आपको इस वैशाख मास के किसी भी दिन में जरूर करना है। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले सूर्य उदय से पहले उठकर नहाना लेना है और उगते हुए सूरज को आग देना है। इसके बाद भगवान विष्णु की पूजा करना है। इसके बाद आपको फिर ऐसे मंदिर के पास जाना है जिस मंदिर के पास चले जाना है जहां पीपल का वृक्ष भी हो। फिर पीपल की आपको पूजा करनी है और पीपल की जड़ में गाय का दूध डालना है, तिल और चंदन मिला हुआ पवित्र जल डालना है। उसके के बाद जल चढ़ाने के बाद आपको जनेऊ, फूल, प्रसाद और अन्य पूजा की सामग्री चढ़ा देना है। उसके बाद दोस्तों, आपको एक दीपक जला लेना है, चाहे घी का दीपक हो या सरसों का दीपक हो, और उस दीपक से पीपल वृक्ष की पूजा करनी है। और फिर उस पीपल वृक्ष के समीप में उस दीपक को रखकर आपको अपने हाथ में 108 तुलसी के पत्ते लेने हैं। यानी कि दोस्तों, आप जब मंदिर के लिए निकले तो आपके घर में जो तुलसी का पौधा लगा हुआ है उस तुलसी के पौधे से आपको 108 तुलसी के पत्ते तोड़ लेना है। और दोस्तों, ध्यान रखिए कि तुलसी का पत्र तोड़ने से पहले आपको माता तुलसी को प्रणाम करना है और उनसे क्षमा याचना मांगी है और उनसे बोलना है कि है माता तुलसी, मैं पीपल वृक्ष के लिए पूजा के लिए आपका पत्र तोड़ रहा हूँ और जो पीपल का वृक्ष है वह साक्षात श्री हरि विष्णु का ही स्वरूप है, इसलिए आप मुझे अपने पत्र जो है तोड़ने की आज्ञा दें। ऐसा बोलने के बाद आप श्री हरि विष्णु का नाम लेते हुए या फिर श्री तुलसी नारायण श्री नारायण इसका जाप करते करते आपको जो 108 तुलसी का पत्र तोड़ना है फिर 108 तुलसी के पत्र को आपको अच्छे से रख लेना है और उस तुलसी के पत्र को आपको मंदिर लेके जाना है। फिर जब आप पीपल वृक्ष के सामने अपनी सभी पूजा पाठ कर लेंगे, उसके बाद उन 108 पीपल के पत्र को अपने हाथ में लेना है और आपको पीपल वृक्ष की 108 परिक्रमा लगानी है। आपको पूरी 108 परिक्रमा लगाना है और 108 परिक्रमा लगाते समय आपको जब आप पूरा 108 परिक्रमा लगा रहे होंगे तब आपको परिक्रमा लगाते लगाते आपको आपके जो भी आपके इष्ट भगवान है, जैसे आप राधा कृष्ण को मानते हैं, सीताराम को मानते हैं, शंकर भोलेनाथ को मानते हैं, शिव पार्वती को मानते हैं या किसी भी देवी देवता को मानते हैं जो आपके इष्ट है, माता दुर्गा को मानते हैं, जो भी आपके इष्ट हैं, तो आप अपने इष्ट भगवान का नाम लेते लेते पूरी 108 परिक्रमा आपको लगानी है और पूरा 108 परिक्रमा लगाते समय नाम जपेंगे। फिर उसके बाद जब आपका पूरा 108 परिक्रमा हो जाएगा तो उसके बाद दोस्तों आपको प्रेम से आपको जो पीपल का वृक्ष है उसकी जड़ों के पास अपने हाथ को ले जाकर पीपल के जड़ों स्पर्श करके आपको पीपल के वृक्ष से मनोकामना बोलनी है कि हे पीपल का वृक्ष, आप मुझे आशीर्वाद दे और मुझे अपने इष्ट भगवान सीताराम, राधा कृष्ण, हरि गौरीशंकर या जो भी आपके इष्ट भगवान है उनका नाम लेकर आप बोलिए, उनके चरणों में मेरा अनन्य प्रेम हो जाए, उनके नाम है मेरा अनन्य प्रेम हो जाए और मुझे मरने के बाद उनके लोक की प्राप्ति हो। क्योंकि दोस्तों ये जो आप उपाय करेंगे वह आपको नर्क जाने से बचा देगा और सीधे आपको आपके इष्ट भगवान के लोक में ले जाएगा। इसलिए आप पूर्ण श्रद्धा भाव से अपने इष्ट भगवान का नाम जपते हुए परिक्रमा लगाए और अंत में आप पीपल महाराज से वरदान आशीर्वाद मांगिए कि आपके इष्ट भगवान के नाम में उनके रूप में उनके चरणों में आपका अनन्य प्रेम हो जाए और वह हर पल आपके साथ रहे, आपके जीवन में बने रहे, आपके जीवन में हर पल हर कठिनाई में आपका साथ दे, आपके इष्ट भगवान और आपकी रक्षा करें और आपके जीवन को खुशहाल में बनाए रखें, अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। ऐसा आपको पीपल देव से मनोकामना मांगनी है, क्योंकि पीपल स्वयं साक्षात श्री हरि विष्णु का ही स्वरूप है। और उसके बाद दोस्तों को उन 108 तुलसी के पत्तों को आपको फिर से अपने साथ में घर लेकर आ जाना है। उसके बाद तुलसी के पत्तों का आपको क्या करना है, तुलसी के पत्तों को जो आपने अपने तुलसी के पास में शालिग्राम रखा है, जैसा कि हम आपको बता दें कि शालिग्राम एक गोल काले कलर का पत्थर होता है, वह तुलसी के पास में ही रहना चाहिए, वह श्री हरि विष्णु का ही शालिग्राम स्वरूप है। तो आपको करना क्या है कि उन 108 जो तुलसी के पत्ते हैं उसे उन शालिग्राम के ऊपर समर्पित कर देना है। अपने श्री हरि विष्णु का मंत्र बोलते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए उस 108 पीपल के पत्तों को भगवान शालिग्राम के ऊपर समर्पित कर देना है, चढ़ा देना है। उसके बाद दोस्तों आपका यह उपाय हो जाएगा। और आपको एक और उपाय मैं आपको बता देता हूं जिससे आपको मरने के बाद कभी भी नर्क नहीं जाना पड़ेगा। और दोस्तों जो आपने ये उपाय किया है उससे भी आपको नर्क नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि स्कंद पुराण में स्पष्ट रूप से लिखा है। और दूसरा उपाय ये कि आपके गले में हमेशा तुलसी की माला होनी चाहिए, क्योंकि जिसके गले में तुलसी की माला होती है तो मरने के बाद उसे नर्क नहीं जाना पड़ता है, वह सीधे भगवान के लोक में जाता है। और दूसरी बात की जो आपने शालिग्राम रखा है तो आपको रोजाना अपने शालिग्राम को जल से स्नान कराना है और प्रतिदिन उस पर तुलसी का एक पत्ता चढ़ाना है और साथ ही साथ तुलसी पर भी जल चढ़ाना है। एक छोटा सा काम कर देते हैं तो मरने के बाद भगवान की प्राप्ति होगी। दोस्तों अगर एक छोटा सा यह उपाय आप अपनी दिनचर्या में अपना लेते हैं तो दोस्तों इससे ना सिर्फ आपको मरने के बाद अपने भगवान के श्लोक की, भगवान के धाम की प्राप्ति होगी, बल्कि आपको जीते जी भी सुख संपत्ति मिलेगी और आप पर श्री हरि विष्णु की, लक्ष्मी जी की और आपके जो भी इष्ट भगवान है, जैसे राधा कृष्ण, सीताराम, शिव पार्वती, जो भी आपके इष्ट भगवान है, तो उन सभी की भी कृपा आपको प्राप्त होगी। तो दोस्तों वैशाख मास में इस उपाय को करके आप श्री हरि विष्णु की पूर्ण कृपा प्राप्त कर सकते हैं, अपने जीवन का उद्धार कर सकते हैं, अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। तो आप लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि आप इस उपाय को जरूर से जरूर कीजिएगा। जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम सरकार, हर हर महादेव।